नमस्कार, पैर के तलुओं की मालिश अच्छी नींद के लिए, एलर्जिकल प्रॉब्लम के लिए, पैरों की ताकत के लिए, कमर दर्द के लिए, स्पाइन को स्ट्रोंग करने के लिए, ऑर्गन्स को ब्लड सर्कुलेशन देने के लिए, रात को सोते हुए अगर ये मालिश की जाए तो हमारे इस पूरे क्षेत्र को बहुत अच्छा ब्लड सर्कुलेशन मिलता है। अब मालिश करने के लिए आपको बताया हुआ है, लेकिन हाथों से अंगुलियों से मालिश करते हैं तो थोड़ा सा थक जाते हैं। ये अंगुलियां जो है ये इतना प्रैक्टिस नहीं है कि हम इसको बार बार पांच सात मिनट ऐसे रगड़ के मालिश कर पाए। तो एक तरीका बताता हूं, बहुत सारे ऐसे फोन कॉल भी आए, बातचीत भी हुई कि मालिश करते हुए हाथ दर्द करने लग जाते हैं। तो बड़ा अच्छा सा तरीका है मुट्ठियों को बंद करके मालिश करना। और ये जो हिस्सा है इससे आप अगर ये, ये हिस्सा है इसको दबाएंगे, ऐसे मालिश करेंगे तो बड़ा शानदार होता है। तेल थोड़ा सा लगाना है, एक डेढ़ चम्मच तेल तो कम से कम तलुओं में रात को पिलाना चाहिए। ये कार्य तो आपको करना चाहिए। ये तेल लगा लिया, अब देखो ये मुट्ठियों को बंद किया और इस तरीके से ये आप अगर ऐसे तो आराम से कर सकते हैं, किसी की भी अंगुलियों में ऐसे तो जोर लगता है, लेकिन मुट्ठियां बंद कर लेते हैं तो इसमें कोई ज्यादा खिंचाव तनाव नहीं आता। ये बहुत अच्छा मालिश का तरीका है। वैसे जो मसाज करने वाले हैं वो पिंडलियों पे और थाइस पे जो मालिश करते हैं वो ऐसे ही करते हैं। आप तलुओं पे बैठे बैठे इस तरीके से मालिश किया करो और इसमें पैर की अंगुलियों से लेकर एड़ी तक ये पूरी जो मसाज है ये आपके लिए बहुत शानदार रहने वाली है। आप पंद्रह दिन ये मसाज करके देखना, पैर के फटने की समस्या, पैरों के अंदर ब्लड सर्कुलेशन कम आने की समस्या, कमर दर्द की समस्या, क्योंकि ये कमर के साइड की जो ये ये नसें हैं ये सारी बैक पेन से जुड़ी हुई है, पैरों से जुड़ी हुई है, पैरों में ताकत आएगी। पेट में गैस बनने की समस्या, क्योंकि ये बीच का हिस्सा ये आंतों का हिस्सा है, जब आप इसको ऐसे ऐसे दबाएंगे तो आपकी आंतें जो है वो एक्टिवेट होंगी। ये ऐसी शानदार क्रियाएं हैं जो कि आपको रोज अपने जीवन का हिस्सा बनाना चाहिए। सुबह से शाम तक मैं आपको बहुत सारी क्रियाएं बताता हूं, उनमें जो आपके लायक है उसको आप अपना लीजिए। दो तीन चीजें आप जीवन का अंग बनाइए जो आपके अनुकूल है। इसको आप मुट्ठियां बंद करके आप पांच मिनट तक भी मसाज करेंगे ना तो आपको हाथों में किसी प्रकार का कोई दर्द नहीं होगा और बहुत ही शानदार तरीके से आप ये मसाज कर पाएंगे। हाँ, पैर के तलुए गर्म हो जाएंगे एकदम तवे की तरह। आप करके देखना और करके इसका लाभ प्राप्त कीजिए। और ये जो मालिश है इस मालिश का आनंद लीजिए। ये तलुओं की मालिश सीधा सीधा हमारे शरीर के एक एक अंग तक जाएगी। चार से पांच मिनट में तो पसीना आना शुरू हो जाएगा और बहुत लाभ मिलने वाला है। सरसों का तेल होना चाहिए, रात को गर्म कर लीजिए, गर्म एक बार कर लीजिए और बोतल में डाल लीजिए और बोतल में डालकर इससे रोज का जो है ये मालिश वाला काम करिए। सर्दियों में तिल का तेल उपयोग कर सकते हैं। तिल का तेल ज्यादा बेटर रहता है क्योंकि वो अंदर तक रमता है, वो बहुत शानदार है। और किसी को एलर्जिकल कुछ ऐसी प्रॉब्लम हो तो उसमें अजवाइन जलाकर उसको यूज कर सकते हैं। और भी बहुत सारे उपयोग हैं, लेकिन तेल एक बार आप यूज कीजिए, बाकी की चीजें हम बाद में करेंगे। और बहुत आनंद जो है आपको मिले ऐसी अपेक्षा करते हुए इजाजत लेता हूं। नमस्कार।